आज हम क्लास 9 की मैथमेटिक्स का चेप्टर नमबर 2 पढ़ेंगे जिसका नाम है लागरिथम और उसकी एक्सोसाइज 2.6 को सॉल्व करेंगे तो आए हम अपनी एक्सोसाइज 2.6 को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं एक्सोसाइज 2.6 कोसित्यूर नमबर 1 आपनी वैलुज को फाम करना है लोगरिथम उसकरें पार्ट 1 है 57.86 मैंटिप्लाइ 4.385 तो इसे हम सॉल्व करते हैं Solution जिसे हम लेकर लेते हैं X is equal है 57.86 multiply 4.385 अब आप नहीं क्या करना है लोग को apply कर देना इसमें आरे दूंगा apply logarithm both sides आपके logarithm यह दूंदों साइट करना है ठीक है दूंदों तरह में logarithm लगा देना है तो यह हो जाएगा log X is equal log 57.86 multiply 4.385 अब यहाँ पर देखें multiply आ रहा है आपके logarithm के अंदर ठीक है तो आपको पता है जब multiplication आ जाती है logarithm में तो आप इसे क्या करते हैं प्लस करते हैं तो यह दूंदों लिख सकता हूं log X is equal log 57.86 plus log 4.385 ठीक है अब आपने calculator को यूज़ करना है log रभाएं आपके आप दिखेंगे 57.86 तो मैं पार जो बैल्यू आई वो लिखेंगे आपके हम 1.76 आगे लिखा हूं है log 2.3, 7th round of होगा तो यह हो जाएगा है 2.4 ठीक है प्लस का प्लस अब आपने इसका log लिखने है log 4.385 ठीक है अब जीरो पाइंट 6,419 ठीक है अब देखेंगे इसका 6 है तो यह round of होके क्या हो जाएगा आपका 20 20 हो जाएगा ठीक है log X का log X log X का log X is equal अब आपने इन दोनों वैल्यू को प्लस कर दे रहा है 1.7624 प्लस 0.6420 जब ने प्लस किया तो हमाँ आप वैल्यू आगे 2.4044 ठीक है अब आपने का करना है इसका एंटी लोग निकालना है तो हम यह अपने दोनों तरफ यह एंटी लोग निकालना है यह आपका एंटी लोग एक्स इस इक्वाल यहाँ अपने एंटी लोग और देनेंट लोग एंटी लोग और देनेंट 2.4044 तो आप एंट जो होगा है 253.746 इसके बाद हमाँ पास 4 है इसके बाद हमाँ पास 6 है तो 6 जो राउंड उफ करेंगे तो हम 4 जो क्या हो जाएगा 5 हो जाएगा तो यह हमारा part 1 वाँ आप आगी इसके बाद के जो part है उसको अब हम solve करते हैं part 2 है 25.753 x 0.5341 x 490.8 तो इसके बाद करते हैं solution इसके बाद करते हैं x is equal 25.753 x 0.5341 x 490.8 अब आप क्या करेंगे apply कर देंगे logarithm को ठीक है तो मिया लिदेंगे applying logarithm both sides आपने x के तरब भी log लगा देना है जो हो जाएगा log x is equal और यहां पर भी आपने log लगा देना है ठीके 25.753 x 0.5341 x 490.8 यहां पर देंगे multiplication है तो इसके मतलब आपने क्या करना है plus की sign को use करना है log x is equal log 25.753 plus log 0.5341 plus log 490.8 ठीक है तो आपने सब्सक्राइब क्या करना है यह वारे log को find करना है हमने log लिखा 25.753 हमारे पार value आई 1.4108 ठीक है plus अब आपने यह वारे log को find करना है log 0.5341 हमारे पार जो value आ रही हो माइनस में आ रही है यह bracket में लिखेंगे 0.2723 जो यह round of होके क्या हो जाएगा यह 4 हो जाएगा अब आपने यह वारे log को find करना है plus लगा देंगे 490.8 अब आपने क्या करना है 2.69090 ठीक है अब इसको और simplify करना है 1.4108 plus minus क्या हो जाएगा 0.2724 plus 2.690 और यह 90 सबसे पहले आपने यह दोनों value जो है plus वाली इन दोनों को plus कर दे रहा है ठीक है 1.4108 plus 2.690 और यह 90 जब आपने क्लस किया तो हमाएगा value आए plus की Y 4.1017 अब आपने क्लस कर देना है 0.2724 अब आपने क्लस कर देना है को log X आजाएगा is equal 4.1017 minus क्लस कर देना है 0.2724 तो हमारे पाँ जो log की value Y 3.8293 अब आपने करना है क्लस कर देना है क्लस कर देना है अप्लाइ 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 बहुत साइट आपने दोनों तरफ के रगाना है anti-log रगाना है यानि देने anti-log log X यवाला आपका is equal anti-log 3.829 और यह 3 अब आप देखें anti-log से आपका log ही cancel अब आप नहीं हाँ पर anti-log मारूल करना है इसकार पर हम shift दबाएंगे log यह आपका anti-log आपका 3.829 और यह आपका 3 तो हमारे पास anti-log आया हुआ है 6749.94 यह आप इसम राउंड आफ करेंगे तो हमारे पास यह वेल्यू क्या बन जाएगी 6750 यह आपका part 2 जो है वो solve हुआ आईए इसके बाद पर जो part है उसको अब हम solve करते हैं part 3rd है 25.753 upon 0.5341 अभी आपको division formula यह गया है जिसम solve करते है let कर लेते है let x is equal 25.753 divided by 0.5341 अब apply करते हैं यह आप लोग को apply logarithm both size आपके दोलो करफ क्या लगा देना है log को लगा देना है 3 हो जाएगा log x is equal यहां पर भी log लगा देंगे 25.753 form 0.5341 ठीक है अब आप तो पता है यहां पर क्या करते हैं division form होती है log x is equal log 7 is 25.753 अब क्या आएगा minus log 0.5341 ठीक है log x 7 as it is अब आपने log को find करना है log लिखा हमने 25.753 log की जो आप वेल्यू आई 1.4108 minus का minus अब आपने log लिखा हमने log लिखा हमने 0.5341 अब log की वेल्यू आप minus मारी किसम रेकेट पर लिखेंगे 0.27 237 अब 7 का हम जब राउंड अफ कराएं के लिए 24 हो जाएगा log x 1.4108 minus minus plus हो जाता है 0.2724 log x का log x अब आपनी का करना है इन दोनों वेल्यू को plus कर देना है 1.4108 plus 0.2724 हमें plus किया तो हम आपका value है 1.6832 अब आपनी का करना है anti logarithm को apply कर देना है तो आप लिखेंगा applying anti logarithm both sides यानि के आप ने दोनों तरफ जो ही क्या ले लेना है anti log ले लेना है यहां पर मैं anti log लिखुँँगा यह log x आ जाएगा आपका ठीके इसके बाद आपने यहां पर anti log लिख देना है ठीके भी इसके बाद 1.6832 यह लिख जाए anti log से log आपके अगे जिल्टो x आपने find करना है तो anti log निकालेंगा आप इसका सबसे बहरें हम shift दबाएंगे किसका आप लॉग अब हम value लिख देंगे 1.6832 जब मैं value लिखी तो हमारे पा value आई 48.21 आप देखिए इसके बाद हमारे पा value लिखी हुए 69 लिखी हुए जब 9 को round off करेंगे तो 6 आपकी क्या हो जाएगा saving हो जाएगा यह आपका part 3 solve 1 को आईए इसके बाद के part है उसको अब हम solve करते हैं part 4 है 790.6 multiply 30.32 upon 25.753 तो इस हम solve करते है solution इसमें आपके दोनों लाज इस्तमाद के जा रहे हैं इहां पर आपका multiplication का लावी है और division का लावी है तो इसमें पर लेट कर लेए let x is equal है 790.6 multiply 30.32 upon 25.753 तो हम अब क्या करेंगे logarithm को apply करेंगे applying logarithm both side y यानि कि आप लोगरिफम दोनों sides पर apply करेंगे दिये हो जागा आपका log x इसलिकल अब यहां पर आप लाग लगा देंगे और यह वाली value जो हमारी लिप देंगे 790.6 multiply 30.32 upon 25.753 log x अब यह सब लोग फार्म में लिखेंगे 790.6 multiply की sign एड़े कि तो हम प्लस किया दे कि इतर लोग लगा देंगे 30.32 अब यह आपका 25 उपर जाएगा यानि कि लोग की फार्म में लिखेंगे दो minus log 25.753 क्योंकि आप देंगे division वाला ला ला लग रहा है तो उसमें division में minus की sign उसकरते हैं log x sam presentis अब आपने सबसे प्ले log जो निकालना है तो सबसे प्ले log लिखेंगे 790.6 लिखेंगे आपने यह आपर तो हम आपर जो value आई 2.89 इससे आगे जो value लिखी हो वो लिखी है हमारे पास 795 जब यह round off हो जाएगा तो हमारे 79 क्या हो जाएगा यह 80 हो जाएगा plus का plus अब आपने जो log निकालना है 30.32 इसका आपने log निकालना 1.4817 आपने की राउंट आप नहीं हो सकती ठीक है minus अब log आपने किसका निकालना है log 25.753 तो हमें इसका log निकालना हमारे पास आई value 1.4108 ठीक तो अब आपने क्या करना है log x को सैंट एज़ेट इस रिखनेंगे अब सबसे प्लस वाली जो value इन दोनों को plus करेंगे 2.8980 प्लस 1.4817 इन दोनों को आपने plus किया तो हम आप आप value आई 4.3797 अब आपने minus करते हैं 1.4108 को अब माइनस करते हैं 4.3797 लिखा माइनस 1.4108 तो हमारे पास log x से रिखने दो रहेगा इस वीपर तो हमारे वेरिफाइब 2.9689 अब आपने करना क्या है कि इसका anti logarithm निकालना है तो आप फिले क्या करेंगे apply यहां लिखेंगा anti logarithm both sides ठीके इसका मजब आपने anti log अब आपने anti log log x is equal anti log अब आपने यह वाली value लिख देंगे 2.9689 log से log cancel अब आपने anti log निकालना है इसका यह वाली value का log anti log कैंसे निकालना है shift अब आएंगे anti log जब value लिख रहे है 2.9689 इसका की sign अब आएंगे हमने 930.893 यह आपका part 4 solve वाल तो आएए इसके बाद का जो part है उसको अब हम solve करते हैं part 5 है 2391 multiplied 30.72 about 23.34 यह part जए आपके part 4 की तरह same as it is solve होगा यहाँ पर भी आपके two last apply की जा रहे है ठीके एक तो multiplication वाला है और एक division वाला है ठीके तो इसका हम solve करते हैं solution let कर लेते let x is equal 2391 multiply 30.72 upon 23.34 अब यहाँ पर यहाँ पर आपके अप्लाइं अप्लाइं logarithm both size ठीके तो हम आपर इसको log x लिखेंगे apply होगे हैं अप्लाइं log 2391 multiply 30.72 divided by 23.34 log x अब लोग यह वाली वाली हमारी आजएगी 2391 multiply के sign एटेकी तो हम यहाँ पर log 30.72 यहाँ पर जोगे देखें आपका division का लाप्लाइं होगे अप्लाइं होगे log 23.34 ठीके log x से अज़िस रहेगा इसकल अब आपने सबसे प्ले का करना है log 2391 इसका माँपा जो log आया 3.378 5 जो है इसके बाद 7 है जब 7 को round off करेंगे 6 हो जाएगा अब आपने यहाला log निकाल लाएं log 30.72 इसका इसका जो लोग आया है 1.4874 ठीके इसके बाद के बाद के बाद यह रांड लोग नहीं हो सकती 5 के चोड़ी है माइन अब आपने log निकाल लाएं इसका log निकाल लाएं इसका अब पर जो log निकाल लाएं 1.3681 इसके बाद लाएं वाद लाएं रांड लोग नहीं सकती 5 से वो छोड़ी है log निकाल लाएं सबसे पर लाएं प्लस वाली वैल्यू जो उनको प्लस करेंगे 3.3786 प्लस 1.4874 तो मैं पास जो वैल्यू आई वाई 4.866 माइनस का माइनस 1.3681 अब आपने क्या करना है माइनस कर देने 4.866 माइनस 1.3681 माइनस किया log x 3.4979 अब आपने करना है यहां पर अप्लाएं करना है अप्लाएं anti logarithm both size यहां आपने दोनों तरफ क्या ले रहा है anti log anti log log x is equal anti log 3.4979 anti log x is equal अब आपने anti log निकालना है इसका अब आपने निकालना है तब से पिल हम shift अब आएंगे 9 multiply 0.785 यह भी आपके पार्ट 4 और पार्ट 5 की तरह ही solve होगा solution क्योंकि यहां पर देखना आपके दो लावस अप्लाय हो रहे एक तो division का लावा रहा है और दूसरा multiplication का लावा रहा है तो इसे solve करते है solution तो आपके लेंगे x is equal 99.87 upon 8.369 multiply 0.785 ठीके तो अब आपने का करना है logarithm का apply कर देना है applying logarithm both sides दोनों तरह आपने log ले लेना है यह जाएका log x log 99.87 upon 8.369 multiply 0.785 यह पौंग का पौंग ठीके अब यहाँ पर अज़र है आपने दूनों लाव अप्लाय करने एक एक करके log x is equal log 99.87 minus log यहाँ पर आपका देखें multiplication है और यह division form में जा रही है तो हम minus की साहन लगाएंगे 8.369 multiplication की साहन है तो हम plus लगाएंगे log 0.785 ठीके log x same as it is रहेगा अब आपने log निकालना है log 99.87 इसका आपने log निकालना है इसका log 8.369 तो हम आपका value आई आपक 0.922 अब यह देखे 6,7 तो 7 को round off करेंगे तो का हो जाएगा 7 हो जाएगा इस प्रैकेट लगा देगे हम यहाँ पर अब log क्या हमने value निकालना है पर 0.785 तो हम आपका value आई माइनस में तो हम आपके लिए 0.1051 ठीक है लिए कभी प्रैकेट हमने यहाँ पर बंग कर दिया log x as it is रहेगा 1.9947 as it is रहेगा माइनस का माइनस simplify करने है 0.9227 प्लस माइनस माइनस 0.1051 प्रैकेट का प्रैकेट log x is equal 1.9947 बंग का माइनस अब आपने करना गया है इन दोनों values को माइनस कर देना है 0.9227 माइनस 0.1051 0.817 और यह 6 तो अब आप क्या करेंगे log x as it is कि रहेगा अब आपने इन दोनों को माइनस करते है 1.9994 माइनस 0.8176 माइनस किया था हमाँ प्रैकेट 1.1818 अब आपने करना है anti log system निकालना है तो अप्लाइए करते हैं आप अप्लाइए anti logarithm both size यानि कि आपने दोनों तरफ क्या लेना है anti log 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 x हो गया है is equal यहाँ पर आप रिखेंगे anti log किसका निकालना है आपने 1.1818 यह अप्लाइए यह अप्लाइए आपने anti log निकालना है under root 2.709 7 index under root 1.239 इसा हम solve कर दें solution सबसे बेले इसके root को खतम करेंगे root को खतम करें 2.709 7 index अगर इंडेक्स पर हमारे पास कोई नंबर नहीं होता तो हम क्या लगाते है 1 upon 2 अब आप हमारे पास index मोजूँदे 1 upon 5 multiply का multiply इसका root यह इसी तरीके खतम करेंगे 1.239 index नमारे पास आज निक हो खतम हो index x is equal है हमारे पास 2.709 1 upon 5 multiply 1.239 1 upon 7 अब यहां पर आपने log apply कर ले है apply logarithm both side आपने दो तरफ log ले देना है तो यह जाएगा log x is equal यह जाएगा log 2.709 1 upon 5 multiply 1.239 1 upon 7 यहां पर आपके देखे two last apply हो रहे हैं log 1 upon 5 log 1 upon 5 2.709 अब यहां देखे आपका यह जाएगा यह जाएगा 1 upon 5 1 upon 5 अब आपने चरना किया है log निकालना है तो log हम यहां पर लेंगे log 2.709 यह जाएगा आपने आपने निकालना तो आपका value आपर multiply रहेंगे 0.4328 ठीके प्लस 1 upon 7 multiply अब आपने log जो निकालना है किसका निकालना है आपर सबसे भिला हम log निखेंगे 1.239 log की जो आपका value आपका 0.09 30 के बाद देखे 7 है तो इराम जाएगा 31 यह जाएगा log x आपका same as it is रहेगा is equal का is equal अब आपने क्या करना है 1 को जोड़े आपने multiply करा देना 0.4328 और आपने divide करा देना है उससे 5 ते तो हमाँ पार जो value आपका 0.08656 प्लस का प्लस अब आपने क्या करना है same as it is इसको भी करना है 1 को आपने multiply करा देना 0.0931 से फिर आपने divide करा देना है इसको silence है तो आपके पार जो value आए 0.0133 ठीक है log x आपका same as it is रहेगा अब आपने इन दोनों को plus कर देना है 0.08656 प्लस 0.0133 ठीक है आपके पार जो value आए 0.09986 अब आपने करना है anti logarithm को apply करना है apply anti logarithm both sides आपने दोनों कर जोए anti log को ले लेना है anti log log x x is equal anti log 0.09986 anti log से log एक है x is equal अब आपने anti log लिकना है तब से पर हम shift दबाएंगे shift के पार हम log दबाएंगे अब आपने value लिक देने 0.09986 यह लिकाद हमाँ पार जो value आए 1.25851 1 के पार 9 है तो यह राउंड ओब की का हो जाएगा 52 हो जाएगा तो यह आपका part 7 solve वा यह answer जोए हमारा book के according नहीं आया क्यूंके book के अंतर आपके wrong answer दिया गया है right answer जोए आपका यह 1.25852 तो आइए आप इसके बाद की पार में उनको हम solve करते है part 8 ही 26.62 whole 1 upon 2 multiply 87.19 whole power 3 account under root 69.53 जो यह आप सॉब करते है solution 26.62 whole 1 upon 2 multiply 87.19 whole power 3 upon 69.53 अब इसका हमें root खतम करना है तो हम क्या करेंगे 69.537 अब इसका हमें root खतम करना है तो हम क्या करेंगे 69.53 1 upon 2 multiply 87.19 whole power 3 upon 69.53 1 upon 2 तो हम क्या करेंगे लोग को apply करेंगे अप्लाइए logarithm both sides आपके दोनों तरफ जाहिए लगा है लोग लगा है इसी हो जाएगा log x is equal log अग यहां देखें आप 26.62 whole 1 upon 2 multiply 87.19 whole power 3 upon 69.53 whole 1 upon 2 2 अब आप यहां पर देखें आपके 3 last apply हो रहा है power कला भी apply हो रहा है multiplication कला भी apply हो रहा है और आपके आपे division कला भी apply हो रहा है ठीके तो हम इसको लिखते है log x सबसे पेले हम आपके पावर का लाग लाए कर रहे है 1 upon 2 log का लोग 26.62 अब यहां देखें आपके पावर है 3 तूंसी रिखतेंगे log का लोग 87.19 minus वाजएगा अब आपके पावर देख 1 upon 2 यहां पर log लगाएंगे फिर उसके बाद हम 69.53 देखेंगे ठीके log x आपका same as it is रहेगा 1 upon 2 भी आपका same as it is रहेगा सबसे पिले हम जो log निकालेंगे 26.62 का log हमारा आगी है multiply sign लाएगी है 1.42 इसके बाद क्या आपका 52 ठीके plus का plus 3 भी आपका same as it is रहेगा अब आपने log जो निकालना है log 87.19 तो हमारा पर जो log आया वह आया 1.9404 आप देखें यह round of हो जाएगा 5 हो जाएगा minus का minus 1 upon 2 multiply लागा देखेंगे अब आपने log निकालना है 69.53 का निकालना है ठीके तो हमारे पार जो value आया 1.8421 आप देखेंगे 7 इसके बाद तो अब आप क्यार करतेंगे यहां पर 2 लगा देखेंगे ठीके तो अब आप log x को same as it is रिखेंगे is equal अब आपने क्यार करने सब्सक्राइब 1.4252 multiply कराने का उसको divide करा देंगे हम यापर 2 से तो हमारे का value आप 0.7126 अब आपने 3 से multiply करा देंगे अपनी इस value को 1.9405 जब मैं इसको multiply करा देंगे 5.8215 minus को minus अब आपने 1 के multiply 1.8422 अब आपने divide किसे करा देंगे हम इसको 2 से करा देंगे 2 से divide करा देंगे 0.9211 ठीक है जाता कीजिए जे इसका लोग x आपका अब आपने उन दूनों values को क्या कर देंगे plus कर देंगे 0.7126 plus 5.8215 अब आपने 6.5341 minus 0.9211 ठीक है तो इसको minus करा दें 6.5341 लिखा हमने minus 0.9211 लिखा लोग x आपका 5.613 अब आपके यहां तक हो चुका है लोग तक का आप आपने क्या करना है एंटी लोगर्फिम का अपलाय करना है तो भी हां पर टाइप लिखता हूँ यहां पर लिखता हूँ यहां आपका anti-log लोग आ गया यहां आपका log x आ गया is equal यहां पर आपका anti-log जो आपने निकालना है बोली को अवर्फिम क्या है आपका 5.613 anti-log अपका log cancel x is equal अब आपके anti-log निकालना है this है 5.613 का shift Noel log दवाएँए 5.613 हम लिखेंगे तो हमारे पास जो आंसर आया, वो आया है, 410204.103, तो यह हमारा पार्ट है, सॉन्वर, यह आंसर भी जो है, आपके according to book नहीं है, बुक में जो आपको आंसर दिया गया है, वो wrong आंसर दिया गया है, तो राइट आंसर आपका यह है, तो आईए इसके बाद के जो पार्ट है, उसको अम साथ करते हैं, पार्ट दाइब है, 4308 फिल्द गार्ट करते हे, अब हम रूट टे हसम करना है, तो गया करेंगे, 80.06 को से हैवड इलगे है, जो रूट को रिम्प करते हैं, तो आपांट 2 लगाते हैं, अगर इंडेक्स में कुछ नहीं होता तो, ठीक है, अपांट का अपांट, 0.3387 whole power 3, इसा हम लैट कर लेते हैं, लैट, x is equal है मेल पास, 4,308 whole power 3 multiply, 80.06 whole 1 upon 2, अपांट का अपांट, 0.3387 whole power 3, अब हम अप्लाई करते हैं, लोग को, अप्लाई, लोगर्थम, बोथ, साइज, आपने दूनों तरफ जेने, लोग को अप्लाई करते हैं, 3 हो जाएगा, लोग, x हो जाएगा, इतिकल, लोग का लोग, 4,308 whole power 3 multiply, 80.06 whole 1 upon 2, upon 0.3387 whole power 3, यहां पर भी देखें, आपके तीनों के तीनों last apply हो रहे हैं, एक power का लाई भी लग रहे हैं, आपका डिमीजन का लाई भी लग रहे हैं, और multiplication का लोग भी लग लग रहे हैं, लोग, x आपका same as अप्लाई रहे हैं, इस इक्वल, सबसे पहले हम यहां पर वहा हुआ है 5,3, 0,8, फॉक्का अí। बदा लगा निघे हैं, बॉक्क है लग लग रहे हैं, अब इक्वाइफीजन का लेग लग लग लगन आपका सही लगईए arrows, प्लाइफ इसे बद्रास आपका सबसे फिच्चिजन का लग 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 लुग से का लोग से 0,3387, लगस तो आपने लॉग निकालना है इसका 4308 तो आपने लॉग निकालना है किसका निकालना है 80.06 का निकालना है तो हमारे पास जो लॉग की वेडिया है 1.9034 ठीके इसका माइनस 3 अब आपने मॉटिप्लाई की साइन लागा है लॉग 0.3387 तो हमारे पास वेडिशारी माइनस में आगी है तो माइनस लिकिन के 0.4701 इसको हम सिप्टिफाय के लेते हैं लॉग एक्स आपका से एज़ए उत् अब आपने 3 झे मॉल्टिप्लाई करा जेँ है आप इस वेडिश को 3 3.3 तो अपके वेल्वारी है आपके 10.9029 ब्लस 1 तो रहें कि आपके 1 1.9034 को आपके डिवाय तो उसको तुसे तो हमारे आपके वेल्यो आइ अब तिरी से मुडिप्लाई करें लिए थो पुइंट लिए यालिकित को सब्सक्राइब 0.4701 जब इसको मुडिप्लाइब करें नहीं है धुशन यहां है तो वैल्लोग एकसा दिएब अब आपने इस वेल्यूस को ब्लस कर जाएंगा, 10.9029 प्लस 0.9517 प्लस 1.4106 प्लस किया तो हम आपा वेल्यू आई, 13.2652 अब आपने अप्लाय कर देना है यहां पर एंटी लोग्रिथम को ताम लेदे देंगा, अब लाएंगा, एंटी लोगन्हें आपो टॉर्त साइथ drug Candly तो थीरा आप लूग दुएँगे वोग्रिद मेनने होलोग एंटी लोग एंटी लोगог के साथ, Сам भुण पर हम दिनेके एंटी लोग एक अंति लोग नीकाल नहां है जो यह आपका पार्ट 9 सॉठ गवाइगे 2 पार्ट 9 जोग हैं उनको अब हम सॉल्फ करते हैं एं है 43.68 होल पावर फाइब एंडरूट 0.057 होल पावर 3 अब हम 3.048 होल पावर 4 इस हम सॉल्फ करते हैं सोलुशन सबसे भी हैं सिंप्रिफाय कर लेते हैं 43.68 होल पावर 5 अब इसका एंडरूट हमें हतम करना है हम क्या करेंगे 0.057 होल पावर 4 इसे मज़िध सिंप्लिफाय कर लेते हैं 43.68 होल पावर 5 इसका वार 5 बगना होल 5 इसे मज़िध सिंप्ल्रिफाय कर लेते हैं 3.048 होल पावर 4 इसे मज़िध सिंप्लिफ्लै कर लेते हैं सिंप्लिफिफ थोल 0.05ません 11, whole 3 upon 2, upon 3.048 whole power fold, अब आपने लोग को अप्लाइए रहते हैं, अप्लाइएं, लोगेंथम, बॉट, साइट, आपने दो में लोग लगाने लेंगे हो जाए का आपका लोग X, एक लोग, 43.6, whole power 5, मालिक्ट लाएं, 0.057 whole power 3 upon 2, upon 3.048 whole power 4, लोग लोग अप्लाइ करके लिए मितिक्लिकेशन लोग लोग, लोग लोग लोग, इस पर देखें प्वावर फाइब लगा देखें लॉइजा नोग का लोग रहेगा ऑटी फ्री पॉइंट इस एक तरह प्लिटीप्रिकेशन इस आपके प्लस की साइन आएगी पावर क्या है आपकी 3 अकॉंट 2 दूटी अकॉंट 2 लॉग का लॉग 0.057 अभी आपके माइनस किसा है रही है पावर आपकी फोर आएगी लॉग 3.048 ठीक है लॉग एक्स आपका सेम इस रहेगा 5 आपका इस रहेगा अब आपने जो लॉग निकालना है वो किसका निकालना है 43.68 इसका जो लॉग आया आपके पास क्या आया 1.64028 ही खावाए जो 8 को जो राउंड आफ क करींगे तोगि आल जाए हमारे पास 2 3 बन जायागा ठीकिए पिरस का लगर प्लस ठीक यह कॉंह का 3 po5Theet2, कि स्टल्टप्लाइगा자는 कि सजारे है इनज्टा मां इनज्टक्र आपके लॉग की स्टल्टप्लाना है एक लाँ लॉग 10.057 इसका आपके लोग का आएग माइनस आपका निकालना है, कि यह हमने log निकालना है, यह दो हमारा पाइड गवाल रधाए 0.4840, ठीक है अब आपका लोग आपका सैम एधीज रहाएगा, 505 से multiply करा जैंज है अपने 1.6403 को, छब यह gwाल रधा है गवाल रधाए 8.2015 का plus, अब यह plus इसके साथ क्या होगा? अब आपने 3 से multiply करा देना है 1.2441 को फिर आपने divide करा देना है 2 से जब आपने divide करा रहा है तो हम आपका value है 1.86615 minus का minus अब आपने 4 से multiply करा देना है 0.4840 को जब आपका value है 1.936 अब यहां पर देखें आप यह वाली value आपकी log x के बाद यह आपकी plus में तो हम से बाद देखें 8.2015 अब दोनों value आपकी क्या है माइनस की है तो हम क्या करेंगे पेले plus करेंगे तो देखें 1.86615 फिर इसके बाद हम प्लस कर देगे 1.936 तो आपके पाद जो value आई वह क्या है हम पर minus की साइन यह रहेगी 3.80215 ठीके तो आप क्या करेंगे इसको हम यहां पर कर लेतें अब आपने माइनस करा देना है 8.2015 माइनस करा देंगे इसमें 3.80215 में तो हमने माइनस कराया हमारे पास जो answer आया 4.39935 अब आपनी क्या करना होता है एंटी लोगरिफम को अप्लाई रहना होता है इना कर देंगे अप्लाई एंटी लोगरिफम बोद साइट्स यानि कि आपने दोनों तरफ जोई क्या रहाना है एंटी लोग रहाना है अब आपने एंटी लोग निकालना है शिप्ट अब आपने लोग आपने लोग लेकर है 4.39935 तो हमारे पास जो value आई 9.425-081.297 तो यह आपका part 10 भी solve हुआ इसका answer भी जो है book according आपका गलत है ठीके तो इसा ही answer आपका यह है ठीके तो आपका part 10 भी solve हुआ और आपका question number 1 भी solve हुआ तो आई इसके बाद की question है उसको अब हम solve करते हीं question number 2 find the number of digits in the following आपने find करना है number of digits को आपको part 1 दिया गया है 4 power 4 इसको solve करने से पेले यहां पर मैं आपको बाता हूँ यहां पर जो है आपने characteristics जो है उसका formula लिख लेना है characteristics जो है वो इदिकल है आपर n plus 1 अगर आपका characteristic positive में होगा तो आपने क्या लगाना है plus one लगाना है अगर आपका characteristic यहां पर जो है minus में होगा तो आपने क्या लगाना है उसका formula लेखें तो आपने लेख लेना है अगर आपका characteristic positive होगा तो यहां लगाना है अगर आपका जाए आपका और मैंट इसा क्या रहे है ठीकिए लहां आपके part 1 को source करते हैं ठीकिए solution इसको लेट कर लेट आपके लेट एक्स डिजिकल नवर का 4 power 12 अब हो अप्लाय कर लेते हैं आप लोगरेश्म को अप्लाइं कि लोगें थम बॉट साइड्स आप से जोटों तरफ लोग लेने लेना है यहां पर ज़रे आपका पावर का लाग अप्लाय होगा लोग एक्स आपका स्थयार आपको इस डूप का लॉट-फॉर का लॉट-फॉर ऐस दीनें इस पर 12 का 12 मॉंटिपलाय का मॉंटिपलाय है अब आपने लोग 4 निकालना है लोग 4 जो आपकी वैले है क्या है 0.6020 तो फिरलोग एक्स आपका से अपाश्म इस डूपर अब आपने 12 से 0.6020 को जब मैं multiply कर रहा है तो हमाँ का value is 7.224 अब देखें आपको करहें आपर characteristics क्या है वो है 7 क्या है आपर characteristics यापर 7 है तो हम यहाँ पर formula लगा लगा लें के n plus 1 ठीक है यह एक यह आपको characteristics हो रहे है तो आपको जो answer आएगा वो 8 आएगा यह आपका part 1 solve रहा तो आई इसके बाद की चो part है उसको अब हम solve करते हैं part 2 है 7 power 25 तो हम solve करते हैं solution left x is equal 7 power 25 हम logarithm को apply करते हैं applying logarithm both size अब आपने log j वो दूरों size पर apply करते हैं यह हो जाएगा log x is equal log 7 power 25 यहां पर आपका power का लाँ लग रहा है ठीक है आपने log x को set as it is लिक देना है 25 पावर आपका यहां आ जाएगा log 7 का log 7 log x आप 7 as it is लिक है 25 पर 25 मुटिपलाई का मुटिपला है अब आपने log 7 निकाल लेना है ठीक है log 7 आपका है 0.8450 ठीक है log x आपका set as it is लिक है अब आपने करना है 25 से multiply कराता है 0.8450 को जब मुटिपलाई कराया है हमाय का जी value आई 21.125 यानि के आपको जो करेक्राट्रास्टिक से है इसमें क्या है 21 अब आप यहां फॉर्गल रगाए आपका पार्ट वन इसको अब हम सॉल्फ करते हैं पार्ट थर्ड है 3 पावर 30 तो इससा हम सॉल्फ करते है solution let कर लेते है let x is equal 3 पावर 30 अप्लाइं कर लेते हैं आपके logarithm को अप्लाइं को लॉगिस्थम बहुत साइज हमने दोनों तरफ लोग लिए यह हो जाएगा आपका लॉग एक्स हो जाएगा एविपल यह हो जाएगा आपका लॉग 3 पावर 30 यहां पर आपके पावर कर लाद लग रहे है लॉग एक्स आपका स्याफ एडिस रहेगा यह पावर आपका 30 यहां आ जाएगा यह हो जाएगा आपका एडिकलामगन बएक्स कर देख कर देख की श्चान का आपके रॉग 202 और यहां पारफीन ही भैश्य तो आप देख कर अगए अगरी तक पोजितिव दे कि प्लस के जा राएं चाहिसाइभ का क्रांप प्लस के प्लस करते देने इस भी क्रिफीं ल्यसे एकक्षिटीब अब बन ही प्लस करते ही यह आपका पाहल less के बाह गाल सेके को तक पाहल से कब रही है को कि लोगुरिट्फम को अप्लाइन ऑप लोगुरिफम बोट साइचाच आपने लोगुरिफम को जो जाया का आपका लोगुरिफम यहां पर आपके पावर का लाव लग रहा है लोग एक्स आपका स्याइब की तरहेगा पावर आपका पहले आजाएगा फाइब की हो जाएगा आपका लॉग 3 लोग 3 निकाल देंगे लॉग 3 तो आपके पास जो वेलिगा इस वाइब 0.4771 अब आप नहीं फाइब कर देंगा लोग एक्स वाइब लिए अब इस वाइब आपका पाट को आई है इसके बाद की जो पार्ट है उसको हम सॉल्व करते हैं पार्ट 5 बेन ना इन पावर 4 जो भी आपकर सॉल्व करते हैं एस उलूशन रेयड कर लेड एक्स इसओं ना इन पावर 4 अप्लाइ करते हैं लोग इसम अप्लाइब लोगरित्म बोट साइड आपने दोनों तरफ क्या लेना है यहां पर लोग लेना है जो जाएका लोग नाइन पावर फोर यहां पर आपके पावर टाला रख रहा है उसका अप्लाए कर जाते हैं नग लोग एक्स से रहा हैं अवर पॉर आपका यहां आजाएगा लोग नाइन पार नाइन आजाएगा लोग एक्स आपका चैनल रहेगा अर्द मिल्टिक्लाइ काम 4 multiply 0.9542 तो आपके पार जो value है by 3.8168 आपको जो characteristics आए पॉसिटिव में आए 3 तो आपको आपको जो आए 3 है प्लस 1 कर देंगे 3 प्लस 1 is equal to 4 तो यह आपका part 5 solve हुआ और question number 2 complete हुआ तो आज हमारी class 9 की mathematics का chapter number 2 जिसका नाम है log rhythm उसकी exercise 2.6 को complete किया इसमें अगर आपको कुछ भी सबच में ना आया हो या कुछ भी problem हो तो आप हमें comment section के अंदर जाकर comment करके मारूब कर सकते हैं जब तक के लिए मुझे इजाद्थ दीजेगा अल्ला हाफेज